मुदी जी और राहुल आपने दोनों ने मिलकर ये बहुत अच्छा जुगार निकाला है दोनों लोग अपनी टोकरी में आम और सेव रखकर और उन टोकरी को कंदे पर एक डंडे पर रखकर बेचने ले जा रहे हूं मुझे तो अपनी अंगूर की टोकरी को अपने सर पर रखकर बेचना पड़ता है मेरी गर्धन दर्द करने लगती है आपका जुगार तो बहुत अच्छा है मेरी इस अंगूर की टोकरी को भी रख लो अपने इस डंडे पर योगी ये तुम्हें इस जंडे पर कही पर जगा दिख रही है जिस जंडे पर हम आम की और सेब की टोकरी रखकर ले जा रहा है उस पर इतनी जगा नहीं है कि तुम्हारी अंगूर की टोकरी आ जाए बहाँ पर तुम अपली अंगво की डोगरी सर पर रख करी बेचो अरे मुधि जी बोदे को अकलेशा रहा है मुझे लगता है ठो फल लेके जाएगा फल बहुत खरीदता है भो लगता है बो आम लेगा आम तुम्हें गयासे पता आम खरीदेगा लेलो बहुत बढ़िया आम है और रावल मुझे किसी भी फल का छिलका छीलना पड़ता है तो मेरा सेव लेलो सिर्फ काटना है छीलना भी नहीं है काट कर खालो आराम से, बहुत बढ़िया से मैं ताजा ताजा, पचास रुपए किलो लगा दूँगा अरे भई मोधी जी काटना तो पड़े गाई, छीले और काटने में कोई फरक तो है नहीं मैं सोच रहा हूँ, ऐसा फल लूँ, जिसे न काटने और न छीले की जंजडो, सीधा मूँ में डालो पेट के अंदर ऐसा फल तो अकलेस हमारी पास है, ये देखो अंगूर, बस अंगूर के एक लच्छे को साप पानी में धोके, मूँ में गप से जाल के खा जाओ न छीलने की दिक्कत, न काटने की दिक्कत, ये आम सेप तो बेकार है, तेरे अंगूर ही ले लो, ये बात तो बहुत बढ़िया बताई योगी जी आपने, न छीलने की दिक्कत, बस तोड़ो और मूँ में डाल लो, अंगूर तो मुझे बहुत ही पसंद है, लेकिन पचास रुपए किलो दो, तो बताओ, अरे अखलेश जब तुम मांग रहे हो, तो तुम्हे तो देना ही पड़ेंगे, लाओ निकालो पचास रुपए, भाई लोगो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राब करो